हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है विकास खरे और एक बार फिर से मैं आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल mathematical journey पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, अभी हमारा वीडियो चल रहा है जो एक्सरसाइज है 3.4 हम इसमें कंप्लीट करने वाले। इसके पहले हमने जो वीडियोस कंप्लीट किए उसमें हमने 3.4 के लिए Introduction part कंप्लीट किया, एक्सरसाइज 3.4 के लिए क्वेश्चन नंबर 1 से क्वेश्चन नंबर 5 तक कंप्लीट किया है। इस वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर 6 से क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और पूरे क्वेश्चन को एक एक करके बहुत अच्छे से कंप्लीट करेंगे। लेकिन पहले रिक्वेस्ट है आप सभी से कि इसके पहले वाली वीडियो जरूर चेक कीजिए ताकि आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाए और फटाफट से इस पर आइए ताकि हम क्वेश्चन नंबर 6 के बाद से जितने क्वेश्चन हैं उनको अच्छे से सॉल्व कर सके। हमारा जो क्वेश्चन है, टॉपिक जो है वो है आव्यूह के व्युत्क्रम को ज्ञात करना है, मतलब कि इनवर्स ऑफ मैट्रिसेस ये हमको निकालना है। तो देखिए निकालते कैसे इनवर्स ऑफ मैट्रिक्स या उसका व्युत्क्रम कैसे निकालते हैं। तो ये एक हमारे पास मैट्रिक्स दिया हुआ है A is equals to two five one और थ्री। अब हम अगर इसको ऐसा लिख दें A is equals to A I, तो इससे कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि ये दोनों इक्वल है, क्योंकि आई जो है वो है तत्समक आव्यूह, तत्समक आव्यूह, या इसको हम इंग्लिश में बोलेंगे आइडेंटिटी मैट्रिक्स। अगर दो बाई दो का मैट्रिक है तो आई इज इक्वल्स टू होता है दो बाई दो के मैट्रिक के लिए एक जीरो जीरो और एक, और अगर तीन बाई तीन का मैट्रिक है तो आई इज इक्वल्स टू क्या बन जाएगा हमारा एक जीरो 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 एक जीरो और जीरो जीरो एक, ये तत्समक आव्यूह बन गया। अब अगर ए हमारे पास ये दिया हुआ है और उसमें हम आई का मल्टीप्लाई करें तो कोई दिक्कत नहीं, वो ए और आई का मल्टीप्लाई करने पर वापस ए ही आएगा। तो देखिए करना क्या है व्युत्क्रम निकालने के लिए, ए का इन्वर्स निकालने के लिए करना क्या है हमको। अब ये जो ए इक्वल आई ए हम लेट करेंगे ना, इसमें इस वाले ए को ऐसा कि ऐसा रहने देना है और ये जो आई होगा ना ये हमारा सॉल्यूशन होगा। बस इस वाले ए को, इधर वाले ए को हमको आई में चेंज करना है, इतना याद रखना है। और ये वाला ए ऐसे ही रहेगा, आई जो निकलेगा वो हमारा सॉल्यूशन होगा लास्ट में, क्योंकि वैल्यूज चेंज हो जाएगी। अब इसमें ऑपरेशंस लगाना है, संक्रियाएं लगाना है, तो देखिए A is equals to A I, कोई दिक्कत नहीं है, दोनों को आप मल्टीप्लाई कीजिए। आई दो बाई दो का मैट्रिक यहाँ पर जो दिया है उसके साथ एक दो बाई दो का मैट्रिक ले लीजिए, आई उसको मल्टीप्लाई कर दीजिए, ए आएगा। ठीक है, अब देखिए ए कितना दिया हुआ है हमारे पास 2 5 1 और 3, और इधर से इस ए को हम कुछ नहीं लिखेंगे, ए ही लिखेंगे सिर्फ, और आई के प्लेस पर दो बाई दो का मैट्रिक एक जीरो जीरो और एक लिख देंगे। दोस्तों ऑपरेशन लगाना है, मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, एक बार आप Introduction part जरूर चेक कीजिए, या इसके पहले के जो हम क्वेश्चन 1 से लेकर क्वेश्चन 5 कंप्लीट किए ना, इसको चेक कीजिए, बहुत अच्छे से सारी चीज़ें अच्छे से समझाइए। यहाँ पर भी उतने ही अच्छे से क्वेश्चन को मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, आप देखिएगा बहुत ईजी से समझ में आएगा आपको। ए ऐसे रहने देंगे, इस आई से हमको एक सॉल्यूशन मिलेगा, यहाँ पर हमने एक आइडेंटिटी मैट्रिक्स लिख दिए, और ये वाला जो ए होगा, ये वाला 2 5 1 3, इसको हमको आई बनाना है, मतलब ये बनाना है, इस पर चेक कीजिएगा आप, ये बनाना है हमको, संक्रिया लगाना है। तो ये जो है वो हमारी रो है और ये कॉलम है। तो संक्रिया अगर आप रो के लगाओगे तो रो ही रो लगाना है, मतलब पंक्तियाँ, या कॉलम के लगाना है तो कॉलम कॉलम ही लगाओगे। यहाँ पर हम पंक्तियों के लिए संक्रियाएं लगाएंगे। अब देखिए ये टू है, हमको करना है कि इसको तत्समक अवयव बनाना है, तो ये दो को हम एक बना सकते हैं, पहला काम हमारा। तो क्या कर सकते हैं हम, आर वन चेंज कर देंगे। आर वन कैसे चेंज करेंगे, आर वन में से are to को माइनस कर देंगे रो में से, ठीक। तो are to change करने के लिए नहीं बोला हमने, आर वन चेंज करने के लिए बोला है। तो are to जैसे कि वैसा, सबसे पहले क्या करेंगे हम, are to को जैसे कि वैसा लिख देंगे वन और थ्री। हमने यहाँ क्या बोला, R one minus R two, तो दो को एक में से माइनस करेंगे, टू माइनस वन ये हो गया वन, और फाइव में से थ्री माइनस करेंगे तो हो जाएगा टू, ठीक है। यहाँ पर भी सेम वही काम करेंगे, are to change करने के लिए नहीं बोला है तो ये जीरो और ये वन हो जाएगा। आर वन चेंज करने के लिए बोला है वो भी कैसे, R one minus R two, तो वन माइनस जीरो वन और zero minus one minus one, और ये ए जैसे कि वैसा। देखिए दोस्तों ये भी क्लियर है। अब देखिए हमको करना क्या है, इसको जीरो बनाना, ये जीरो बन सकता है अभी हमारा। हम क्या करेंगे यहाँ पर एक और एक और संक्रिया लगाएंगे यहाँ पर हम, तो ये हमारा जीरो हो जाएगा। कैसे होगा कि are to change कर देते, आर वन नहीं are to change कर देते। कैसे चेंज करना है, are to में से आर वन माइनस कर देंगे, इसमें से इसको माइनस कर देंगे। तो देखिए आर वन चेंज नहीं करना है तो आर वन जैसे कि वैसा वन टू, अब are to change करने की बात बोली है तो one minus one zero, three minus two, ये हो गया हमारे पास वन। क्लियर। एक बार यहाँ पर भी वही करना है, R two minus R one, तो आर वन जैसा कि वैसा वन माइनस वन, इसको चेंज कर दीजिए, zero minus one minus one, one, ये वन माइनस माइनस वन, इसको सॉल्व किया हमने तो वन माइनस माइनस प्लस ये वन हो गया, वन और वन टू, तो यहाँ पर कितना आ गया टू। अब देखिए दोस्तों, अब यहाँ पर टू आ गया हमारे पास। हमको करना क्या है कि इस वाले को ये वन वन हो गया, इसको हमको जीरो बनाना है। तो जीरो बनाने के लिए अब यहाँ लॉजिक लगाइए, क्योंकि हम बोल क्या रहे कि इधर वाला जो ए है इसको हमको तत्समक आव्यूह में बदलना है, आइडेंटिटी मैट्रिक में बदलना है। तो दो ऑपरेशन लगाए हमने, यहाँ पर दो संक्रिया लगाई। हमारा एक और टारगेट बचा हुआ है कि हमको इसको जीरो बनाना है ताकि ये वन जीरो जीरो वन हो जाएगा। क्योंकि देखो जब हम ऑपरेशन लगाएंगे, संक्रिया लगाएंगे तो दोनों पार्ट में लगेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर क्या हुआ है, हमारे पास ए है, अब इसको हम जीरो बना सकते हैं। कैसे बना सकते हैं, देखिए आर वन चेंज करना, ये तो फाइनल हो गया हमारा क्योंकि वो आर वन का एक एलिमेंट है। लेकिन यहाँ पर हम R one minus two R two के द्वारा इसको चेंज कर देंगे। Are to में हम टू का मल्टीप्लाई करके और उसमें से आर वन को माइनस कर देंगे। तो देखिए बनेगा क्या, आर वन चेंज करना है तो are to जैसा कि वैसा लिखा जाएगा। यहाँ पर भी आर वन चेंज करने की बात हुई तो are to जैसा कि वैसा लिखा जाएगा, माइनस वन और टू और ये वाला ए। अब देखिए संक्रिया जो लग रही है, ऑपरेशन जो लग रहा है वो आर वन में लग रहा है, ऊपर वाली रो में लग रहा है। क्लियर, ये आर वन ये R two, one minus one, यहाँ पर मैं सॉल्व कर देता हूँ, one minus zero into two, तो वन माइनस ये जीरो वन, यहाँ पर कितना आ गया वन, ठीक है। टू माइनस, क्योंकि R one minus two R two, R two में टू का मल्टीप्लाई करने पर two minus two into one, तो टू माइनस टू ये कितना हो गया जीरो, ये हो गया जीरो। अब ऐसे ही यहाँ पर हम करेंगे, देखिए वन, ये वाला वन है, are to में हमको टू से मल्टीप्लाई करके माइनस करना है, तो ये वाला वन इसमें हम टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस करना है, ये माइनस और इसके पास पहले से माइनस है, माइनस वन इंटू टू, क्योंकि are to में टू से मल्टीप्लाई करके हमको उसको आर वन में से माइनस करना था। तो वन माइनस माइनस प्लस ये हो जाएगा टू, टू और वन ये हो गया हमारे पास थ्री। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं थ्री। अब बात रही ये वाले एलिमेंट की, तो सेम केस यहाँ पर देखिए R one minus R two, R one का एलिमेंट ये है, क्लियर, आर वन का एलिमेंट ये हो गया हमारे पास। अब माइनस ये वाला माइनस टू इंटू टू का मल्टीप्लाई करना था तो टू का मल्टीप्लाई कर दिया और यहाँ पर कितना है टू, तो ये हो गया हमारे पास two, minus one minus two two ज़ा फोर, और इन दोनों को सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास माइनस का फाइव। तो यहाँ पर आ गया हमारे पास माइनस फाइव। I hope दोस्तों क्लियर हुआ होगा। ये देखिए ये आइडेंटिटी मैट्रिक बन गया, तत्समक आव्यूह बन गया है। अब तत्समक आव्यूह बन गया मतलब इसकी जगह पर हम लिख सकते हैं I equal, ये हो गया हमारे पास three minus five minus one two, और आप इसको ट्रांसफर कर दीजिए। जब इसको ट्रांसफर करोगे तो यहाँ पर आ जाएगा one upon A, A inverse की वैल्यू निकालना one upon A into I, इसको हम ऊपर ले जा लेते हैं तो ये हो जाएगा ए इनवर्स I equal, यहाँ से हमने जो वैल्यूज़ निकाली है वो निकली है three minus five minus one और टू, ये हमारी वैल्यूज़ निकली है। अब ए इनवर्स इंटू आई करने पर हमारे पास हमेशा बचेगा A inverse equal three minus five minus one और टू। ये दोस्तों इसका आंसर, ये इसका व्युत्क्रम, मतलब कि ए इनवर्स को हम ए इनवर्स बोलेंगे, इनवर्स ऑफ अ मैट्रिक ये लिख सकते हैं, ये इसका आंसर है। बहुत अच्छे से चेक कीजिएगा, एक एक संक्रियाएं, लॉजिक है, थोड़ा सोचना, उसके बाद संक्रिया को लगाने की कोशिश करना। सीधा सीधा था, हमको समझ में आ रहा था कि टू को हम वन बना सकते, तो टू में से ये आर वन में से हमने are to minus कर दिया। देखिए ये आर वन ये are to, तो पूरी रो के एलिमेंट आपस में माइनस होंगे, यहाँ से भी माइनस होंगे क्योंकि अगर इसमें माइनस किया तो यहाँ पर भी वो वाली संक्रिया लगेगी, L H S R H S दोनों में। दोस्तों ये क्वेश्चन नंबर सिक्स था, इसके बाद हम इसका क्वेश्चन सॉल्व करेंगे question number seventh. Question number seven देखिए, ए is equals to दिया हमारे पास थ्री फाइव वन और टू, और ए इक्वल हम लिख सकते हैं ए आई। इस वाले ए को हमको आई में चेंज करना है और ये वाला आई हमारा सॉल्यूशन होगा। आई मतलब तत्समक आव्यूह, आइडेंटिटी मैट्रिक, कोई दिक्कत नहीं है, आप ए और आई का मल्टीप्लाई करोगे ए ही आएगा। थोड़ा लॉजिक लगाइए, दिमाग थोड़ा और बढ़ाइए, थोड़ा और सोचिए कि क्या हो सकता है इन सब चीज़ों को सॉल्व करने के लिए। तो देखिए थ्री वन फाइव टू, यहाँ पर ए की जगह पर हम कुछ नहीं लिखेंगे, ए को ऐसे कैसा लिखा रहने दिया, आई तत्समक आव्यूह, क्योंकि यहाँ पर दो बाई दो का मैट्रिक है तो यहाँ पर भी हम दो बाई दो का मैट्रिक ले लेते हैं, ये जीरो और ये वन, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, इसको वन बनाना है, इसको जीरो बनाना है, इसको जीरो बनाना है, इसको वन बनाना है। पहला ये वन बन सकता है कब, थोड़ा लॉजिक लगाइए। अगर हम आर वन को चेंज कर दे, ये वाला वन, वन बन जाएगा, आर वन को चेंज कर दे और आर वन में टू से मल्टीप्लाई करके, इसमें अगर टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री टू सिक्स, और सिक्स में से फाइव माइनस करेंगे तो वो हो जाएगा वन। तो पहला काम हम यहाँ पर लिखेंगे आर वन चेंज करना है हमको कब, कि आर वन में हम टू से मल्टीप्लाई करेंगे और उसको are to में से हम माइनस कर देंगे। तो ये हमारे पास ये वाला एलिमेंट हमको इसको देखना है, ये वाला एलिमेंट वन हो जाएगा। चेक कीजिए, आर वन चेंज करने के लिए बोला है, are to को हम जैसे कि वैसे लिख देंगे फाइव टू, इधर साइड भी वही होगा जीरो वन और ए। अब देखिए इसमें टू से मल्टीप्लाई किया हमने तो थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स माइनस फाइव ये हो गया वन। इसमें टू से मल्टीप्लाई किया टू वन ज़ा टू और उसमें से टू माइनस कर दिया जीरो। देखिए एक बार में दो हमारे जो एलिमेंट है वो आ गए। यहाँ पर भी वही करेंगे, आर वन में टू से मल्टीप्लाई किया है और उसको जीरो में माइनस कर दिया, मतलब are to में से माइनस कर दिया, तो ये आ गया हमारे पास टू माइनस, इसमें टू से मल्टीप्लाई किया और उसमें से वन माइनस कर दिया, तो ये हो गया हमारे पास माइनस वन। क्लियर। अब देखिए कि यहाँ पर वन आ गया, यहाँ पर जीरो आ गया, यहाँ पर हमको क्या करना है, यहाँ पर हमको जीरो बनाना है, इसको जीरो बनाना है, मतलब पक्का कि are to change करना है, तो हम यहाँ पर are to change करेंगे क्योंकि ऊपर वाली स्टेप में तो सारी चीज़ें चेंज हो गई है, इसको तत्समक अवयव बनाना है, तो R two changes to R two change कर रहे हैं। तो देखिए अगर हम आर वन में, अगर हम आर वन में फाइव से मल्टीप्लाई करें, फाइव से, तो फाइव वन ज़ा फाइव होता है, और फिर माइनस करेंगे are to को इसमें से, तो देखिए मैं यहाँ पर क्या लिख रहा हूँ, R two minus five R one, R two में से आर वन को चेंज करना है, लेकिन आर वन में फाइव से मल्टीप्लाई करना है क्योंकि इसको हमको जीरो बनाना है। देखिए are to change करने के लिए बोला है ना, तो आर वन को हम कुछ भी नहीं करेंगे, ये हो गया हमारे पास जैसा कि वैसा, ये हो गया हमारे पास वन और ये हो गया जीरो। अब देखिए are to मतलब five minus five R one, इसमें फाइव से मल्टीप्लाई करना, तो फाइव माइनस फाइव इंटू ये वाला वन, फाइव माइनस ये हो जाएगा फाइव और इससे इसको कैंसिल कर दिया जीरो, तो ये हो गया हमारे पास जीरो। अब देखिए इस वाले एलिमेंट के लिए, देखिए ये वाले एलिमेंट के लिए क्या करेंगे हम, हम are to change कर रहे हैं तो यहाँ पर हम are to को चेंज करेंगे। इस वाले एलिमेंट को देखिए टू, ये वाला हम टू लिखेंगे यहाँ पर टू माइनस, हमने क्या बोला कि आर वन में फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो इंटू फाइव जीरो ही हो जाएगा और यहाँ पर क्या बच जाएगा टू, तो ये आ गया हमारे पास टू इक्वल। सेम केस यहाँ पर करेंगे, ए जैसा कि वैसा आएगा, और देखिए टू माइनस वन, क्योंकि आर वन चेंज नहीं कर रहे हम, are to change कर रहे हैं, तो आर वन को टू माइनस वन लिख दिया। अब are to change करने का केस क्या था, ऐसा था, यहाँ का एलिमेंट चेंज करना है, तो अब देखिए जीरो, ये वाला are to हो गया हमारे पास जीरो माइनस, इसमें आर वन में फाइव से मल्टीप्लाई करना है तो फाइव इंटू टू, तो जीरो माइनस फाइव टू ज़ा टेन, ये हो जाएगा हमारे पास माइनस का टेन। क्लियर। यहाँ के एलिमेंट के लिए are to ये हो जाएगा वन, are to का एलिमेंट है हमारे पास वन माइनस आर वन में किससे मल्टीप्लाई करके माइनस करना था, फाइव से, तो minus one into five, minus minus plus, और ये हो जाएगा वन प्लस फाइव, ये हो जाएगा हमारे पास सिक्स, तो ये आ गया सिक्स। अब देखिए दोस्तों ये हो गया हमारे पास वन, ये हो गया जीरो, ये हो गया जीरो, ये टू, हमको इसको वन बनाना है, इस वाले एलिमेंट को वन बनाना है, तो लॉजिक लगाइए कि इसको वन बनाने के लिए क्या करें, मतलब are to change करना है, are to change करना है, R two changes to, R two change करना है, आर वन को कुछ नहीं करेंगे तो हम आर वन को जैसा कि वैसा लिख देंगे वन जीरो। लेकिन क्या करें, थोड़ा लॉजिक लगाइए कि अगर हम दोनों साइड इसमें और इसमें टू से डिवाइड कर दें तो one by two R two कोई फर्क नहीं पड़ेगा और ये वन हो जाएगा। ठीक है, इसमें टू से डिवाइड करेंगे तो जीरो, इसमें टू से डिवाइड करेंगे तो ये वन इक्वल। यहाँ पर भी हमको are to change करने की बात बोली हमने, तो आर वन में कुछ नहीं करने वाले हम, two minus one, R two में टू से डिवाइड कर देंगे तो ये हो जाएगा माइनस फाइव और ये हो गया थ्री। क्लियर, ये वाला ए यहाँ पर लिख देंगे।
अब यहाँ से चलते इसको एक बार चेक कर लीजिए, वन जीरो जीरो और one, one zero zero one, one zero zero one, फिर रिपीट कर रहा हूँ वन जीरो जीरो वन, ये तत्समक आव्यूह है, आइडेंटिटी मैट्रिक, मतलब ये पूरा आई लिख सकते हैं इसकी जगह पर, तो हम यहाँ लिख देंगे I equal, यहाँ का जो हमारा सॉल्यूशन आया है वो आया two minus one minus five और थ्री, और यहाँ पर हम क्या कर देंगे ए। अब हमको इस ए की वैल्यू चाहिए, ए इनवर्स चाहिए, तो ए को इधर लेकर आते हैं, ए को जब इधर लेकर आएंगे तो वन अपॉन ए इंटू ये वाला I equal, ये देखिए solution two minus one minus five और थ्री, और ये ए को ऊपर ले जाएंगे तो ए इनवर्स हो जाएगा, A inverse I equal two minus one minus five और थ्री। अब ए इनवर्स और आई दोनों का मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये ए इनवर्स ही होगा equal to minus one minus five और थ्री, ये हमारा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर सेवन बहुत ईजी है, सिर्फ संक्रिया जो लग रही है ना, ऑपरेशन जो लग रहा है, इसको बहुत अच्छे से देखिए, हर एक ऑपरेशन को बहुत अच्छे से क्लियर कीजिए। पहले खुद से लॉजिक लगाइए कि अगर हमारे पास फाइव है और हमारे पास एक दूसरी रो दी हुई है, जैसे कि फाइव माइनस हमारे पास सिक्स दिया हुआ, तो हम क्या करें, हमको उसको या वन बनाना है, इस हिसाब से हमको क्वेश्चन को सॉल्व करना है। थोड़ा लॉजिक जरूरी है। फिर रिपीट कर रहा हूँ, इसके पहले के वीडियोस को, Introduction part को बड़े अच्छे से देखिए, तो ये वाले क्वेश्चन बहुत अच्छे से बनेंगे। ठीक है दोस्तों, इसके बाद हम करेंगे इसका question number eight. Question number eight देखिए क्या दिया हुआ है, ए इक्वल फोर फाइव थ्री और फोर। क्लियर। अब देखिए ए इक्वल क्या लिख सकते हैं हम, A into I, A I या ए इंटू आई। इस वाले ए को हमको तत्समक आव्यूह बनाना है, आइडेंटिटी मैट्रिक बनाना है, और इस वाले ए को इधर लेकर ऊपर ले जाना है तो ए इनवर्स हो जाएगा, और आई जो आएगा वो हमारा सॉल्यूशन है, क्योंकि जब हम संक्रिया लगाएंगे, ऑपरेशन लगाएंगे तो L H S R H S दोनों में लगेगा। क्लियर। ए के प्लेस पर फोर फाइव थ्री फोर ये क्वेश्चन दिया हुआ है, इक्वल आई की जगह पर वन जीरो जीरो वन और ये वाला ए, इसको कुछ नहीं करना है, लॉजिक लगाइए, हमको इसको आइडेंटिटी मैट्रिक्स बनाना है, तत्समक आव्यूह, तो फोर की जगह पर वन आएगा। कैसे आ सकता है, आर वन चेंज करने पर। आर वन कैसे चेंज करोगे, बहुत easy, R one minus R two, बहुत ईजी है दोस्तों। फोर में से थ्री माइनस कर देंगे क्या हो जाएगा वन, फाइव में से फोर माइनस कर देंगे ये क्या हो जाएगा हमारे पास वन, are to change करने नहीं बोला तो are to की जगह पर जैसा कि वैसा लिख देंगे। यहाँ पर भी वही होगा, वन माइनस जीरो तो ये हो जाएगा one, zero minus one minus one, और ये हो गया हमारे पास जीरो और वन और ये वाला ए। एक ऑपरेशन लगाकर, संक्रिया लगाकर हमने इसको तो वन बना दिया, लेकिन हम, हमको और क्या करना है, इसको जीरो करना है, इसको जीरो करना है और इसको वन करना है। तो फिर से देखिए हम क्या कर सकते हैं, तो इसको जीरो बना देते हैं। कैसे जीरो बनाएंगे, are to change करेंगे, इस थ्री को देखिए are to change करेंगे। अब are to change करने के लिए R two minus R two में से आर वन माइनस करेंगे, लेकिन आर वन में थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये थ्री वन ज़ा थ्री और थ्री में से थ्री चले जाएगा जीरो। अब देखिए यहाँ पर are to change करने के लिए बात हुई है हमारी, तो आर वन को हम जैसे कि वैसा लिखेंगे वन वन, इधर साइड पे आर वन को हम जैसे कि वैसा लिख देंगे वन माइनस वन, और are to change होगा, R two minus three R one, R two तो ये three minus three into R one, ये हो जाएगा वन, थ्री वन ज़ा थ्री, ये हो जाएगा जीरो। क्लियर। Are to के ये वाला एलिमेंट को देखिए फोर है, Minus three into R one, three one ज़ा थ्री, तो फोर में से थ्री माइनस करेंगे ये हो जाएगा वन। क्लियर? यहाँ पर भी वही करेंगे, आर टू मतलब zero, zero minus three R one, three one ज़ा थ्री, तो ये हो जाएगा माइनस का थ्री। यहाँ से चेक कीजिए, आर टू वन माइनस ये वाला minus three into R one की वैल्यू माइनस वन, तो माइनस माइनस प्लस थ्री और वन फोर, तो यहाँ पर कितना आ गया फोर। अब दोस्तों कुछ नहीं, ये वाला ये जो है इसको जीरो बना दो आप, क्या करोगे, R one changes to R one minus R two. Clear? R one minus R two, हमको इसको जीरो बनाना है, बस हो गया वो जीरो। आर वन चेंज करने के लिए बोला है, are to को हम जैसा कि वैसा लिखेंगे, ये क्या होगा हमारे पास जीरो वन इक्वल, यहाँ से भी, यहाँ से माइनस थ्री और फोर और ये A, R one minus R two, one minus zero one, one minus one zero, one minus minus three, तो one minus minus plus three one ज़ा थ्री, थ्री और वन फोर, ये वाला क्या हो गया हमारे पास four. R one minus one minus R two four, ये हो जाएगा माइनस फाइव, तो यहाँ पर हमने लिख दिया माइनस फाइव। I hope दोस्तों क्लियर हुआ होगा। हमारा टारगेट सिर्फ इतना सा है कि इधर वाले को जो ए लिखा हुआ है ना, इसको हमको आइडेंटिटी मैट्रिक्स तत्समक आव्यूह में चेंज करना है, तो हमने इसको वन जीरो जीरो वन लिख दिया, इसकी जगह पर हम लिख सकते हैं I equal four minus five minus three और four, four minus five minus three और फोर, और ये हो गया हमारा ए। हमको इस ए को इधर लेकर आना है तो वन अपॉन ए होगा ट्रांसफर होने के बाद, into I equal four minus five minus three और फोर। अब क्या करेंगे, ए को ऊपर लेकर जाएंगे तो ये हो गया A inverse I equal four minus five minus three और four. A inverse into I करेंगे तो ये ए इनवर्स होगा जो हमको निकालना है, ठीक है, equal four minus five minus three और फोर, ये हमारा आंसर। व्युत्क्रम निकालना था, इनवर्स निकालना था, तो यहाँ से हमने इसका ए इनवर्स निकाला। आंसर चेक कीजिएगा बुक में से, four minus five minus three और फोर, जो इसकी संक्रिया है, ऑपरेशन है, बहुत अच्छे से कवर कीजिएगा। इसके बाद करेंगे इसका question number nine. Question number nine देखिए क्या दिया हुआ है, ए इक्वल थ्री टेन टू और सेवन। ए इक्वल हम आई ए से सॉल्व करेंगे, ये तत्समक आव्यूह, इस वाले ए को आई बनाना है, ए की जगह पर हम लिखेंगे थ्री टेन टू और सेवन, और यहाँ पर ए जैसा कि वैसा और आई की जगह पर तत्समक आव्यूह वन जीरो जीरो वन, ऑपरेशन लगाना है, संक्रिया लगाना है, थोड़ा लॉजिक लगाइए, इसको वन, इसको जीरो, इसको जीरो, इसको वन। इसको वन बनाने के लिए आर वन चेंज करेंगे, सीधा सीधा दिख रहा है आर वन में से are to minus कर देंगे, ये रो है आर वन, ये रो है are to, तो R one changes to R one minus R two, तो क्या हो गया, are to change नहीं होगा, आर वन चेंज होगा, तो are to को पहले लिख दीजिए, तो टू सेवन, यहाँ पर भी are to को पहले लिख दीजिए, zero one, R one change होने वाला है, तो थ्री माइनस टू ये हो गया वन, टेन माइनस सेवन ये हो गया थ्री, यहाँ से वन माइनस जीरो वन और zero minus one minus one. अब देखिए ये तो वन हो गया, इसको हम जीरो बना देंगे, फिर लॉजिक लगाइए, इसको नीचे वाले को इसको जीरो बनाने के लिए क्या कर सकते हो, इसको जीरो बनाने के लिए are to change करना है, Are to change करना है तो R two minus two R one, R one में टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए, आर वन में टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए, देन उसको are to से माइनस कर दीजिए। तो देखिए are to change करने के लिए बोला है तो आर वन जैसा कि वैसा होगा, जो चेंज नहीं करना है ना उसको आप पहले लिख लीजिए तो थोड़ा कन्फ्यूजन कम हो जाएगा। ए are to change करना है कब, are to का ये वाला एलिमेंट देखिए टू, यहाँ के लिए मैं यहाँ सॉल्व कर रहा हूँ, two minus two into R one का ये वाला एलिमेंट उसके ऊपर वाला वन, तो टू माइनस टू ये कितना हो गया जीरो, ये जीरो, वही करना भी था हमको। यहाँ से देखिए are to का इधर वाला एलिमेंट, यहाँ का एलिमेंट ये कितना है seven minus two into R one का ये वाला element three, seven three to ज़ा सिक्स, सेवन में से सिक्स माइनस किए कितना हो गया वन। अब इधर भी ऐसा ही करना है, ये वाले एलिमेंट के लिए यहाँ से देखिए are to मतलब zero minus two into R one का ये वाला element one, zero minus two करेंगे माइनस टू हो गया। यहाँ से इसको सॉल्व करेंगे तो देखिए ये वाला एलिमेंट are to change करना तो ये वाला element one minus two into R one, तो ये two into minus one, minus minus plus one plus two, ये हो गया थ्री, यहाँ पर आ गया हमारे पास थ्री। अब देखिए सिर्फ इतना सा बचा हुआ कि इसको जीरो बनाना है, तो लॉजिक लगा लीजिए, बहुत ईजी है। किसी भी आर वन में अगर हम किसी नंबर से मल्टीप्लाई करके माइनस करें तो भी चल जाएगा। पहल, पहला काम तो आर वन चेंज करना है, आर वन चेंजेस टू, कैसे आर वन चेंज करना है, R one minus three R two, R two में थ्री से मल्टीप्लाई करके उसको आर वन में से माइनस कर देंगे, तो यहाँ पर हमारा आंसर आ जाएगा। आर वन से चेंज करने के लिए बोला है, आर वन चेंज करने के लिए बोला है, तो हम are to को जैसा कि वैसा लिख देंगे, are to zero one, इधर का भी R two minus two three और ये हो जाएगा ए। लगाइए logic, R one minus three R two, R one minus three R two, तो one minus three into zero one, ये हो गया जीरो। यहाँ पर भी आप चेक कर लीजिए क्या बोला, आर वन, आर वन का ऊपर का एलिमेंट ये क्या हो गया वन माइनस इधर का एलिमेंट टू, उसमें किससे मल्टीप्लाई करना है थ्री से, ठीक है। ये माइनस कर दिया, minus two into three, three to ज़ा सिक्स और minus minus plus one plus six, ये हो गया हमारे पास सेवन। तो यहाँ पर कितना जाएगा, आप थोड़ा सा लॉजिक लगाइए, हो जाएगा माइनस का टेन। अब देखिए ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स बन गया, तत्समक आव्यूह बन गया, तो इसकी जगह पर मैं लिख दूंगा आई, इधर ए को इधर लेकर आ जाएंगे तो one upon A equal seven minus ten minus two और three, seven minus ten minus two और थ्री, इसको ऊपर लेकर जाएंगे तो A inverse into I equal seven minus ten minus two three. A inverse into I करने पर, ए इनवर्स इंटू आई करने पर हमारे पास आएगा ए इनवर्स, और ए इनवर्स इक्वल जो आंसर आया seven minus ten minus two और थ्री। I hope दोस्तों क्लियर हुआ होगा। ये क्वेश्चन नंबर था नाइन, इसके बाद इसका क्वेश्चन करेंगे हम क्वेश्चन नंबर टेन। बहुत ईजी है, आराम से एक एक संक्रियाएं ऑपरेशन चेक कीजिए क्या कर रहे हैं हम। इधर वाले को सिर्फ तत्समक आव्यूह बनाना है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स बनाना और क्वेश्चन क्लियर हो जाएगा। इसके बाद करेंगे इसका क्वेश्चन नंबर टेन।
क्वेश्चन नंबर टेन देखिए दोस्तों A equal three minus one minus four और टू। तो ए इक्वल दिया हुआ है हमारे पास ए आई, इससे हमको सॉल्व करना है। ए इसको जैसा कि वैसा लिखा रहने देंगे, आई जो है वो तत्समक आव्यूह की फॉर्म में लिखेंगे, तत्समक आव्यूह है। ए जो है ये वाला है जो हमको क्वेश्चन दिया हुआ है, इसकी जगह पर हम पूरे को चेंज करके सॉल्व करके हमको संक्रिया लगाकर इसको हमको वन जीरो जीरो और वन लगाना, वन बनाना है। तो हम पहले इसको चेंज करते हैं, इसको वन बनाते हैं। वन बनाने के लिए हम आर वन चेंज करेंगे, R R one changes to three R one plus two R two. थोड़ा लॉजिक लगाने की ज़रूरत पड़ेगी, मैंने यहाँ पर संक्रिया पहले ही लगा दी है। Three R one plus two R two मतलब आर वन चेंज करेंगे, संक्रिया ये लगी हुई है three R one, R one में थ्री से मल्टीप्लाई करके उसको are to में टू से मल्टीप्लाई करके जोड़ देंगे, तो यहाँ पर आएगा वन और ये वाला भी आएगा वन। आप इसको सॉल्व कीजिएगा, मैं इसको सॉल्व करके बताता हूँ। देखिए थ्री आर वन तो थ्री थ्री ज़ा nine plus two R two minus eight, तो नाइन प्लस माइनस एट ये हो गया वन, तो यहाँ पर आ गया वन। चूँकि are to change करने की बात नहीं हुई थी तो are to को हमने जैसे कि वैसा लिख दिया minus four two zero one zero one. इधर भी हम चेंज करेंगे इस वाले एलिमेंट के लिए। देखिए three R one, three one ज़ा माइनस थ्री, थ्री वन ज़ा minus three plus two R two, तो टू are to की बात हुई, टू टू ज़ा फोर, तो यहाँ पर आ गया हमारे पास प्लस का वन, ये वाला सेम यही केस यहाँ पर लगाया तो थ्री टू जीरो और वन आया। ठीक है, मतलब हमने इसको वन बना दिया। अब आगे क्या करेंगे, हमको इसको जीरो बनाना है, तो क्या करेंगे, R two changes to R two plus four R one. R two change करना है, आर वन को जैसे कि वैसा लिखा वन और वन, यहाँ पर भी देखिए थ्री और टू जैसे कि वैसे लिखा। इसको जीरो बनाना था तो हमने क्या किया, एक थोड़ा लॉजिक लगाया और यहाँ पर एक संक्रिया लगा दी, R two changes to R two plus four R one, R two में minus four plus four R one, four one ज़ा फोर, ये हो जाएगा जीरो, तो यहाँ पर आ गया जीरो। सेम ये वाला केस हम यहाँ पर सॉल्व करेंगे, तो यहाँ पर देखिए कि are to change करना है, यहाँ से देखिए टू प्लस फोर वन ज़ा फोर, तो फोर और टू ये हो गया सिक्स, तो वन वन जीरो और सिक्स। यहाँ पर भी हमने वही किया तो थ्री टू जैसे कि वैसा लिखा था, और यहाँ पर ये वाला, ये वाला जो ऑपरेशन था ये लगाया तो ट्वेल्व और नाइन आया, ये जैसा कि वैसा। क्लियर। अब देखिए दोस्तों ये वाला आराम से सिक्स हमारे पास वन बन रहा है, तो हम क्या चेंज कर देंगे, are to change कर देंगे। तो R two changes to one by six R two, R two में अगर सिक्स से डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास ये वाला जो एलिमेंट है ना ये भी वन हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने आर वन को जैसे कि वैसा लिखा one one equal three two, ये जैसे कि वैसा हो गया। अब देखिए are to में हमने ऑपरेशन लगाना था तो ये जीरो और सिक्स में सिक्स से डिवाइड कर दिया तो ये हो गया वन इक्वल थ्री टू जैसे कि वैसा लिख दिया, ट्वेल्व में टू सिक्स से डिवाइड किया तो टू आया और नाइन में सिक्स से डिवाइड किया तो थ्री से कैंसिल थ्री टाइम, थ्री से कैंसिल टू टाइम। अब देखिए ये बन गया हमारे पास वन वन जीरो वन। हमको वन जीरो जीरो वन बनाना है, तत्समक आव्यूह बनाना है, तो सीधा सा इसको जीरो बनाना बाकी रह गया। R one changes to R one changes to R one minus R two कर देंगे तो ये वाला बचा वाला भी जीरो हो जाएगा। यहाँ पर भी थ्री में से टू माइनस कर देंगे, ये हो जाएगा हमारे पास one, two minus three by two, दोनों का एलसीएम आया टू।
फोर माइनस थ्री और ये हो जाएगा वन बाई टू, यहाँ पर वन बाई टू और ये थ्री बाई टू। अब देखिए ये तत्समक आव्यूह बन गया, तो यहाँ से इस ए को इधर लाया, ट्रांसफर होकर one upon A into I, A को ऊपर लेकर गए तो A inverse I equal one, one by two, two और three by two. A inverse I A inverse होता है, तो जो हमारा आंसर आया वो आया one, one by two, two और थ्री बाई टू। ये हमारा क्वेश्चन नंबर टेन था। इसके बाद देखते हैं हम question number eleven. Question number eleven देखिए दोस्तों, A equal two minus six, one और माइनस टू दिया हुआ है। ए इक्वल आई ए, इससे हमको सॉल्व करना है। आई एक तत्समक आव्यूह हमारे पास, आइडेंटिटी मैट्रिक, और ए इससे हमको पूरा सॉल्यूशन मिलेगा ए इनवर्स का। तो देखिए ए की जगह पर हमने ये लिख दिया आई एक तत्समक आव्यूह और ए। अब यहाँ पर हमको A one zero zero one बनाना है, तो अब यहाँ पर संक्रिया लगाएंगे हम, ऑपरेशन लगाएंगे। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, पहले इसमें एक ऑपरेशन लगाते हैं, आर वन चेंज करना है। अब देखिए आर वन चेंज करना है तो आर टू को जैसे कि वैसे लिख दीजिए, वन माइनस टू जीरो और वन, क्योंकि जो ये वाला जो ऑपरेशन है वो सिर्फ आर वन में लगेगा। ये वाली आर वन, ये आर टू, ये आर वन, ये आर टू। टू में से वन माइनस किया वन, माइनस सिक्स में से माइनस टू माइनस किया तो ये हो गया हमारे पास माइनस का four equal one minus zero one और जीरो माइनस वन, ये हो जाएगा हमारे पास माइनस वन। तो ये वाला आ गया हमारे पास। अगला केस क्या करने वाले हम, देखिए one one minus four minus two, logic लगाइए इसको जीरो बनाने के लिए क्या कर सकते हो, मतलब are to change करना पड़ेगा। तो आर वन को जैसे कि वैसा one minus four, one minus one और ए, are to change करने के लिए R two minus R one, इसको इसमें से माइनस कर दो, one minus one zero, minus two minus two minus minus four. तो ये इन दोनों को सॉल्व कीजिए आप, आपके पास आ जाएगा टू। सेम केस यहाँ पर लगाएंगे तो कितना आ जाएगा हमारे पास माइनस वन और टू। क्लियर। अब देखिए ये अभी हम इसको वन बना सकते हैं, तो इसको वन बनाने के लिए हम are to में टू से डिवाइड कर देंगे। तो हमने are to change करना था तो आर वन को one minus four, one minus one इधर से, इसमें टू से डिवाइड किया तो जीरो, इसमें टू से डिवाइड किया तो वन, इसमें टू से डिवाइड किया तो टू, इसमें टू से डिवाइड किया तो वन आ गया। सिर्फ इतना सा बचा हुआ है कि इसको जीरो बनाना है और ये तत्समक आव्यूह बन रहा है। तो इसको जीरो बनाने के लिए हमने एक और ऑपरेशन लगाया, R one changes to R one minus four R two. चूँकि आर वन चेंज करना है तो are to को जैसे कि वैसा लिखा रहने देंगे हम, zero one minus one by two minus और वन। और यहाँ पर जब हमने R one minus R two में फोर से मल्टीप्लाई करके उसको आर वन में से माइनस कर दिया तो ये आ गया वन, ये हो गया जीरो और ये हो गया हमारे पास माइनस वन और थ्री। ए को इधर लाया, A inverse I equal minus one, one minus one by two, three और one. A inverse is equals to हमारा आंसर आ गया minus one, one by two minus और थ्री और वन। दोस्तों यहाँ पर आप ऑपरेशन इस क्वेश्चन में बहुत अच्छे से एक बार चेक कीजिएगा, मैंने थोड़ा जल्दी में बता दिया है। इस वीडियो में इतना ही, इसके बाद वाले वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर आगे के जो बचे हुए हैं हमारे उन क्वेश्चन को सॉल्व करके इस एक्सरसाइज को कंप्लीट करेंगे और हमारा चैप्टर कंप्लीट होगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन को बहुत अच्छे से देखिएगा, इसके पहले क्वेश्चन को अच्छे से समझिएगा, हर एक क्वेश्चन पर ऑपरेशन कैसे लगाना है ताकि हर एक चीज़ आपको क्लियर हो जाए। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे आपसे एक नई एक्सरसाइज के साथ। तब तक के लिए thank you. मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे साथ बने रहिए ताकि हम मैथमेटिक्स को बहुत ईजी बना सकें। Thank you friends.